तावडू वार्ड नंबर तीन से एक महिला अपनी एक छोटी सी जो बच्चे के साथ में अपने घर से अपने मायके निकलती है। फिर मामले में एक नया मोड़ आता है कि छः तारीख को अपने मायके से वो वापस तावडू आ रही है। तावडू मोड़ पर जो वार्ड नंबर तीन जो कॉलोनियों के लिए जो रोड आ रहा है तो वहाँ पे टी पॉइंट पे वो उतर भी जाती है। एक बच्चे ने उसको उतरते देखा है, लेकिन उसके उसके बाद महिला का कोई किसी प्रकार का कोई अता पता नहीं है। आखिरकार महिला को ज़मीन निगल गई या आसमान, ये तो जो है परिवार जन ने जो अपनी शिकायत तावडू सिटी थाने में दे दी है। हालांकि पुलिस ने इनकी शिकायत पर तीन सौ छियालीस का पर्चा यानी कि लापता का पर्चा दर्ज कर लिया है, लेकिन हमारे साथ पीड़ित पक्ष है, ये बताएंगे आखिरकार क्या कोई ऐसा विवाद हुआ था जिसके कारण महिला यहां से निकली है या कोई और बात है। क्या नाम आपका?
सूरज।
तो सूरज, जो महिला है क्या नाम है उसका?
मीना।
मीना। क्या लगती थी आपकी?
वाइफ मेरी।
वाइफ है।
हाँ।
कब शादी हुई थी?
शादी तो पा, पाँच साल हो गए।
बता दी।
अच्छा, पाँच साल हो गई।
हाँ।
तो कोई बच्चा वगैरह भी था?
हाँ, बच्चा था, एक डेढ़ साल की लड़की थी।
तो अब यानी कि कितने तारीख को घर से कब गई थी वो?
वो तीस तारीख को गई थी।
तीस तारीख को गई थी।
हाँ।
फिर तीस तारीख के बाद में यानी कि घर नहीं आई फिर लौट के?
नहीं आई।
तो बताया जा रहा है कोई टी पॉइंट पे यहाँ पे कोई उतरी है, किसी बच्चे ने उसको देखा है?
हाँ, वो पता चला था कि घर से आ रही थी और यहाँ उतर गई थी बाईपास पे, तो यहाँ से घर नहीं पहुँची वो।
क्या किसी से उसके साथ में कोई अफेयर वगैरह चल रहा हो या किसी पे आपका शक हो?
हाँ, हमारे सके पड़ोसी कुलदीप, उस पर शक है हमें।
अच्छा, कुलदीप कोई पड़ोसी है?
हाँ।
नहीं, किस वजह से शक किस वजह से कर रहे हो आप?
सर, वो भी उस दिन से गायब है और वो भी उस दिन से गायब है।
अच्छा, पड़ोसी भी उसी दिन से गायब है, वो भी उसी दिन से गायब है।
हाँ।
तो अभी तक पुलिस ने इस मामले में कोई कठोर कार्रवाई की है?
सर, कुछ नहीं किया अभी तक।
कुछ नहीं की। क्या चाहते हो आप लोग?
कार्रवाई हो और पकड़े जाए, या तो उनके माँ बाप ने बंद करें।
और पकड़े जाए।
हाँ, तो यानी कि कुलदीप नाम का लड़का है, उस पर आपका शक है कि भाई उसके साथ वो उसको ले गया शायद।
शक नहीं, पूरा डाउट है उस पर, वही लेके गया है।
अच्छा, कुल मिलाकर एक महिला यानी कि अपने बच्चे के साथ में जो है छः तारीख को अचानक लापता हो जाती है। यानी कि पीड़ित परिवार की अगर माने तो उसका जो पति है उसकी माने तो कि यहाँ तक जो टी पॉइंट तक आती है, फिर उसके पड़ोस में रहने वाला एक लड़का जो कुलदीप नाम बताया जिसका बताया जा रहा है, वो उसके पड़ोस में ही रहता है, वो भी उसी दिन से लापता है। खैर, ये देखने वाली बात है आखिरकार उस कुलदीप कहाँ गया है, ना उसके परिवार वाले इस बात को बता रहे हैं। हालांकि यानी कि बातों से इस परिवार को उलझा रहे हैं, जब ये इनके पास में जा रहे हैं तो बातों में उलझा लेते हैं इनको और ये कहते हैं कि पता नहीं कहाँ चला गया। भला किसी परिवार का एक बेटा तीन चार दिन से गायब हो, उसके माता पिता को ये पता नहीं हो कि मेरा बेटा कहाँ गया है, बल्कि इस परिवार को पूर्ण तरीके से बेवकूफ़ बनाने की एक साजिश रची जा रही है। साजिश के तहत यानी कि यहाँ से महिला को अपने चंगुल में लिया जाता है, महिला का यहाँ से अपहरण कर लिया जाता है, फिर अब पता नहीं उसके साथ में क्या करना चाह रहे हैं। जो आरोपी पक्ष में इनसे कहूंगा कि डायरेक्ट जो शक किया है इन पे, कुलदीप नाम के लड़के पर उसके पति ने शक जाहिर किया है, उसका यानी कि बड़ा भाई भी हमारे साथ है, ये बताएगा आखिरकार क्या था पूरा मामला। क्या नाम है जी आपका?
जी परवीन।
तो परवीन, ये मामला है, क्या मामला था?
जी सर मैं तो गाड़ी पे था जी।
अच्छा।
मैं आता साढ़े सात बजे जी।
अच्छा।
तो जो हमारे सासू है उसका फ़ोन आया था।
हम्म।
उसने बोली बेटे तू तेरी साली आ गई?
हम्म।
उसने कहा बेटे मैंने सुबह ही उससे बोल दिया छोटे साले से अब वो छोड़ आएगा।
हम्म।
उसने कहा भाई मैं छोड़ गया जीजा यहाँ पे, वो मेरे को सौ रुपये दे के मैं तो उसने बिठा दिया घर पे, नु तू चला जा, वो घर पे ही नहीं पहुँची।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उस दिन से ये लड़का भी गायब है कुलदीप।
तो पुलिस पे कोई रिपोर्ट वगैरह लिखवाई है आप लोगों ने?
हाँ जी लिखवाइए जी।
तो अभी तक कोई कार्रवाई?
कार्रवाई कुछ नहीं हो रही जी।
तो क्या चाहते हो आप लोग?
जी हम तो ये चाहते हैं जी उसका परिवार सारा बंद होना चाहिए जी इधर, वो लड़के वाले का।
किसका परिवार? कुलदीप का।
हाँ जी।
कुल मिलाकर जो है पीड़ित परिवार का एक ही आरोप है, कुलदीप नाम के युवक पर इनका शक ही नहीं बल्कि पूर्ण तरीके से शक है कि इन्होंने इस वारदात को अंजाम दिया दे डाला है। और एक बच्ची, जो छोटी बच्ची उसके साथ में है, यानी कि दोनों उसका पति बार बार यह आरोप जो कुलदीप के परिवार पर लगा रहा है, और परिवार से अगर कोई बातचीत भी करता है तो परिवार भी शक की नज़र में है, यानी कि वो संपूर्ण तरीके से बातचीत नहीं कर पा रहा है। बल्कि यहाँ से जो बड़ी बात है, कुलदीप नाम का युवक भी फरार है और उसका पिता भी घर पे नहीं है। हालांकि हमारी टीम ने भी खोजने का प्रयास किया, जांचने का प्रयास किया, लेकिन हमारी टीम को भी कोई संतोषजनक जवाब इस मामले में नहीं मिल पाया। हालांकि सिटी सदर थाना प्रभारी जो यहाँ के तावडू के हैं अजयवीर सिंह जी, उनसे बार बार अपील है कि कृपया कर इस पीड़ित परिवार की मदद की जाए और जो जिस पर शक ये जता रहे हैं ऐसे परिवार से गहनता से अपने पुलिस गिरफ्तार करके यानी कि पूछताछ करे। मैं एक बार लाइव तस्वीरों में दिखाना चाहूँगा किस तरीके से एक छोटी सी बच्ची और उसकी माँ यानी कि छः तारीख से गायब है और पुलिस द्वारा गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज कर ली गई है, लेकिन इस परिवार ने एक बहुत बड़ा आरोप अपने पड़ोसी पे ही लगाया है। इनका पूर्ण शक है कि इनके पड़ोसी द्वारा जो है उसका अपहरण कर लिया गया है, बहला फुसलाकर वो कुछ और ही रचना उसके साथ में रचना चाह रहा है। हालांकि इस परिवार का भला ऐसा क्या कसूर था कि एक पड़ोसी पड़ोसी के घर में इस तरीके की वारदात को अंजाम दे डाले। हम अपने दर्शकों के हमारे चैनल के माध्यम से सख्त अपील है, जहां पर भी ये महिला और ये बच्ची नजर आए कृपया कर आप हमारे नंबरों पर सूचित करें और इस परिवार के नंबर भी हम आपको स्क्रीन पर चला देंगे, इन पर सूचित करें या पुलिस से भी आप पुलिस के नंबर भी हम डाल देंगे, पुलिस से भी आप संपर्क करें। जहां पर भी इस महिला की यानी कि जानकारी कहीं किसी को मिले तो इस महिला को तुरंत इस परिवार को बताने का कष्ट करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक बड़ी नई अपडेट के साथ।